Finally wait is over. Delhi में हमारे शहर में लॉन्च हो गई है आज ही ये royal Enfield super meteor 650। और ये जो बाइक है ना यार, ये लग तो रही है कि गेम चेंज करने वाली है इस सेगमेंट के अंदर, क्योंकि 650 सीसी ऑलरेडी जो ये पैरेलल ट्विन इंजन है ये माना जाना हुआ है, सक्सेसफुल इंजन है। बट अब इसको ठोक दिया गया है एक मीटियोर की बॉडी में। तो सबसे पहले हम जो डिज़ाइन एक्सप्लोर करने वाले हैं उसमें है इसकी की कीज कुछ इस टाइप की है इसकी। और अगर पूरी बॉडी लाइनिंग देखी जाए बाइक की तो काफ़ी एडवांस टाइप की बना रखी है, काफ़ी स्मूथनेस है यहाँ से। और सबसे अच्छी एक मैं पॉइंट बता दूं, जो इसके व्हील्स हैं ये अब एलॉय व्हील्स के साथ आती है, तो ट्यूबलेस और पंचर वाला कोई सीन भी नहीं है। जबकि जो पहले जीटी और interceptor आती थी उनमें स्पोक्स व्हील मिलते थे। तो देखो ये है पूरी पूरी बिल्ड। अगर इसके ऊपर मैं बैठ के दिखाता हूँ तो बहुत ही रिलैक्स्ड पोजीशन है। तो जैसे अगर मेरी हाइट है 5'11 तो बहुत रिलैक्स्ड पोजीशन है, बहुत ज़्यादा ईजिली मैं इस पर बैठा हूँ। इनफैक्ट कि अगर हैंडल्स का पकड़ते हैं तो ये वाले एंगल से अगर हम देख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा रिलैक्स पोजीशन है। जो लोग पावरफुल क्रूजर चाहते थे, मीटियोर की बॉडी के अंदर interceptor की आत्मा चाहते थे, उनके लिए ये प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है royal enfield ने। आओ देखते हैं अब कि ये प्राइस के हिसाब से खरी उतरती नहीं उतरती। तो सबसे पहले मेरी जिन जिन एलिमेंट्स पे नज़र गई है ना, वो एलिमेंट्स हैं इसके क्वालिटी वाले प्रोडक्ट। जैसे कि ये चीज़ पास आके दिखा दें तो लीवर और ये वाला जो पोर्शन देख रहे हैं हम, ये ना अब एडजस्टेबल दे दिए। ये लीवर इसके एडजस्टेबल है, यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। हम बहुत सारी कंपनीज की बाइक्स आपको दिखाते रहते हैं, उनके अंदर ये एडजस्टेबल लीवर्स होते हैं। अब royal enfield ने भी, क्योंकि भाई ये इंडियंस की चाहिए है कंपनी और ये मोटरसाइकिल भी बहुत ही अच्छी अच्छी से बना रही है, तो अब ये सुन रही है, कस्टमर फीडबैक ले रही है कि उनको क्या क्या चाहिए था। इनफैक्ट ये जो मिरर है ये भी इस बार थोड़े से डिफरेंट टाइप ऑफ मिरर इसके अंदर डाल दिए गए हैं। अब देखना, जब हम मीटियोर देख रहे थे तो उसमें ये वाले लीवर्स तो थे, बट इसमें जो अब इसका जो ये स्मूथनेस आ गई है इसके अंदर, ये थोड़ी सी और बढ़ा दी है। इनफैक्ट ये जो एडजस्टेबल बटन है इससे इसको थोड़ा सा ऊपर या नीचे कर सकते हैं, थोड़ा सा टाइट या फिर लूज कर सकते हैं। एक और चीज़ ऐसी है जिसने कि हमारा दिल जो है वो छू लिया है, वो क्या है बताऊँ? वो है इसकी ये वाली हेडलाइट। अभी वो वाला पोर्शन खत्म नहीं हुआ है, लेकिन ये जो हेडलाइट है ये अब royal enfield की एक्सेसरीज का पार्ट बनने वाली है, एलईडी हेडलैम्प। और ये जो है ना गदर मचाने वाली है। एक बार इसको ऑन करके दिखाता हूँ मैं। तो अगर ऑन कर दूं तो कुछ इस टाइप से इसकी पहले लो बीम जलती है। एलईडी लाइट के साथ में ना इसमें यार ये इतने सारा जो क्रोम का काम दे दिया है ना यार, बाय गॉड काफी कूल क्रिस्प तो लग रहा है और नीट भी है इस बारी। चलो ठीक है, अब देखो ये वाला पोर्शन दिखाओ तो ये वाले पोर्शन में ना यहाँ पे अब ये सब चीज़ें जो हैं ये चेंज हो गई हैं। इनफैक्ट ये जो कंट्रोल्स हैं, अब इसकी जो केसिंग है, ये वाले कंट्रोल्स की केसिंग दिखाओ, ये भी अब एल्यूमिनियम की केसिंग हो गई है।
और जो एल्यूमिनियम होता है उसके अंदर क्वालिटी बहुत अच्छे से आ सकती है। इनफैक्ट की जो बटन्स हैं इनकी भी स्मूथनेस बढ़ा दी है। केसिंग पहले प्लास्टिक की आती थी, ये एल्यूमिनियम की हो गई है। इसकी वजह से थोड़ा सा इसको लग्जरी या फिर थोड़ा सोफिस्टिकेटेड फील हो गया है कि हाँ भाई ये जिस प्राइस ब्रैकेट के अंदर आ रही है ना, उस प्राइस ब्रैकेट को ये कर देगी। राइट लग रहा है इसके ऊपर अभी तक तो। ये दूसरे कंट्रोल है इसके, कंट्रोल सेम है, कंट्रोल के अंदर कुछ नहीं है। यहाँ पे वही हैजार्ड का आ जाता है और यहाँ पे इग्निशन, यहीं पे ही सेल्फ है, कंट्रोल बिल्कुल सेम है। बस ये है कि जो लोग अपग्रेड करना चाहते हैं वो इसके पार्ट्स भी यूज़ कर सकते हैं। बट अभी इस वक्त 650 super meteor को देखने से अच्छा लग रहा है, गुड गुड फीलिंग है, पॉजिटिव फीलिंग है इसके अंदर। दूसरी चीज़, चलो कंट्रोल से थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं, तो ये है इसका हैंडल, जो अपराइज हैंडल है, काफ़ी ऊपर की तरफ है। ये बहुत ही कंफर्टेबल सा फील देने वाला है इसके अंदर, क्योंकि जब भी हम जी, या तो जी टी चलाते थे, interceptor चलाते थे, interceptor के अंदर बहुत सारे लोग ये राइजर लगाते थे, ठीक है, कंफर्टेबल फील के लिए। बट इसमें ये वाले राइजर ऑलरेडी लगा के दे रही है कंपनी, यार कूल है ना ये चीज़। अब कुछ और चीज़ें इसकी, जैसे कि इस वाले एंगल से अगर दिखाया जाए तो ये वाला पोर्शन देखो, फ्रंट फ्रंट पोर्शन को चेंज ही कर दिया पूरा। ये वाला पोर्शन पूरा डिफरेंट टाइप से डिजाइन किया है डिजाइनर्स ने। तो यहाँ पे ना ये शोवा की सस्पेंशन दे दी है, अपसाइड डाउन सस्पेंशन शोवा की। इनफैक्ट ये जो कनेक्टिंग्स हैं ये देख रहे हो, ये एल्यूमिनियम की है, डाईकास्ट एल्यूमिनियम की ये कनेक्टिंग्स हैं। क्या फिनिश के साथ ये प्रोडक्ट को मतलब है ना, ये चार चांद लगा रही है इसके अंदर, यार यही बोल सकते हैं। फिर आती है इसकी वाली टी, तो ये वाली टी भी वो नॉर्मल लोहे वाली टी नहीं है इस बारी, ये भी कुछ एल्यूमिनियम टाइप सी टी बना रखी है। इसके अंदर ये अपसाइड डाउन शॉकर आ गया। शॉकर की जो विथ हम देख रहे हैं, तो शॉकर की विथ देखो कितनी मोटी है, मतलब मेरी ये फिंगर भी कवर नहीं हो रही है आगे, इतना मोटा शॉकर है। फिर यहाँ पे ये जो शॉकर की पाइप होती है ना, ये आ गई है। अब इनको डस्ट वगैरह से बचाने के लिए, डर्ट वगैरह से बचाने के लिए यहाँ पे ये रिफ्लेक्टर जो रिफ्लेक्ट कर देंगे या फिर जो डिफ्लेक्ट कर देंगे या मड को या फिर किसी चीज़ को, तो यहाँ पे ये वाली चीज़ आ गई है। और ये सारी चीज़ें जो हैं ये एल्यूमिनियम, मेटल, प्लास्टिक का ज़्यादा यूज़ नहीं किया हुआ इसके अंदर, बहुत ही मिनिमम चीज़ें हैं जो कि प्लास्टिक की हैं या फिर फाइबर की है। ये देखो, ये जो है ये एल्यूमिनियम बिल्ड है, यहाँ से कीचड़, डर्ट, धूल कुछ भी आती है वो उड़ के साइड चली जाएगी। तो यार ये वाला पोर्शन बहुत अच्छा लगा कि कंपनी ने ये दिया यहाँ पे। इनफैक्ट कि ये इसको अगर कंटिन्यू किया जाए ऊपर तक तो देखो ये फेंडर का होल्डर भी है, फेंडर को पकड़ के रखेगा यहाँ से यहाँ तक। और अगर इसको यहाँ से दिखाया जाए तो ये दोबारा से यहाँ पे आ रहा है। ये एक नीट सा पीस लग रहा है इस मोटरसाइकिल में जो कि खिल रहा है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी कैसे भी लगा दिया। देखिए ये जो फेंडर है मेटल के हैं भाई। और जो पेंट की क्वालिटी है ना यार, वो royal enfield का पेंट तो खैर अच्छा होता है अब वाली मशीन्स के अंदर, पहले जैसा भी होता था, लेकिन ये जो है ना पेंट पेंट बहुत अच्छा है, गिल्टरी पेंट है ये, ग्रीन कलर वाला मॉडल है हमारे पास, ग्रीन एंड ब्लैक और गोल्डन कलर की पिन टाइपिंग हुई हुई है। और ये पिन टाइपिंग वो वाली नहीं है जो कि हाथ से होती थी, ये पिन टाइपिंग कंप्यूटराइज्ड है, ये बेसिकली स्टिकर है जो पेंट के ऊपर चिपके हुए हैं और ये कभी नहीं हटते, लाइफ लॉन्ग निकल जाती है। अब देखो जिन लोगों को 650 का क्रेज था बट उनको एक रिलैक्सिंग राइड चाहिए थी, लेकिन वो जब जीटी या फिर interceptor, जीटी तो लेते नहीं थे रिलैक्सिंग राइड के लिए, जब interceptor लेते थे ना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती थी, पंचर की। जब रेयर टायर में पंचर हो जाता था तो पंचर वाले भी खोलते नहीं थे। अब कंपनी ने ये वाले एलॉय व्हील्स कंपनी से ही दे दिए और ये कोई नॉर्मल से एलॉय व्हील्स नहीं है, इसके अंदर एक स्पोक जो है वो ऐसे करके पतला जा रहा है, फिर एक स्पोक मोटा है, सारे स्पोक मोटे नहीं है, सारे स्पोक पतले नहीं है। अगर मान लीजिए कि ये पतले वाले स्पोक नहीं होते तो एक ही नॉर्मल सा डिज़ाइन बन जाता, या फिर ये मोटे वाले स्पोक नहीं होते पतले वाले स्पोक होते तो ऐसे तो एलॉय व्हील मार्केट के अंदर royal enfield मोटरसाइकिल्स के लिए बहुत सारे अवेलेबल हैं। बट इसमें क्या किया, थोड़ा सा ना ट्विस्ट कर दिया इन्होंने, यहाँ से चेंज किया, इसको थोड़ा सा मोटा कर दिया, यहाँ से इसको पतला कर दिया, यहाँ से इसको मोटा कर दिया, एक कॉम्बिनेशन सा बना दिया मशीन के साथ में। और जी ये जो लुक है ना ये प्रॉपर लग रहा है इस टाइप की, क्योंकि ये मॉडर्न पावर क्रूजर की कैटेगरी के अंदर आएगी, तो इस टाइप की कैटेगरी की मोटरसाइकिल के अंदर ये वाला लुक अच्छा लग रहा है। ये देखो टायर की जो विथ है वो भी कोई बहुत ज़्यादा कम या फिर बड़ा नहीं दी है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम ही है। फिर यहाँ पे आ जाती है ये डिस्क, डिस्क ऑलमोस्ट वैसी है, एबीएस की प्लेट यहाँ पे आ गई, जो शॉकर की जो लगाने की जो जगह है वो थोड़ी सी डिफरेंट लग सकती है क्योंकि अपसाइड डाउन शॉक्स आ गए हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वैसा ही है। यहाँ पे आ गए आपके बेबरी जो ब्रेक्स हैं बाय ब्रेम्बो के कैलिपर्स, वो यहाँ पे आ गए हैं। और ऑलमोस्ट जो चीज़ें हैं ना, जैसे कि ये वाली चीज़ें कनेक्टर्स वगैरह, कनेक्टिंग्स वगैरह, ये चेंज की गई हैं इसके अंदर, बाकी ओवरऑल देखोगे तो ऑलमोस्ट सेम ही है। अब जी वो व्हील्स के बाद आ जाता है ये इंजन, जो कि माना जाना हुआ royal enfield का इंजन है। और यार ये 650 का पैरेलल ट्विन इंजन की जो स्पेसिफिकेशन है ऑलमोस्ट सेम है, 47 PS का पावर, 52 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क। ये मैं भी यूज़ कर रहा हूँ अपनी interceptor में, अभी तक तो इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ठाक एक मिड रेंज टॉर्क है इसके अंदर, लो लो एंड भी टॉर्क है इसके अंदर, हाई एंड पे जाके आपको थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ता है, बट यहाँ पे वो वाली बात नहीं है। यहाँ पे बात है कि इस बाइक के अंदर क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर देख सकते हैं तो यहाँ पे ये चीज़ अब आ गई है मेटल में, ठीक है। ये आपका जो ऑयल कूलर की जो जाली होती है, आगे की जो प्रोटेक्शन होती है, ये मेटल के अंदर आ गई है। पहले भी मेटल था बट वो बहुत ही पतली सी शीट थी, बहुत अजीब सी लगती थी। अब ये मैट ब्लैक और हल्के हल्के से इसके अंदर जो है ये क्रिस्टल से दिख रहे हैं। बैंड पाइप अगर आप यहाँ से देख रहे हैं तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बैंड पाइप वही है सेम जो कि ऑलरेडी मिलता था, बट ये मीटियोर की चेसी को थोड़ा सा अपग्रेड किया गया और अपग्रेड करने के बाद यहाँ से ये निकाल दिए गए। अगर ये देख रहे हो तो ये पोर्शन अलग दिख रहा होगा आपको, क्योंकि इसको एक रिलैक्सिंग क्रूजर बनाना था, इस वजह से यहाँ से ये एक्सटेंड करके लेके आए हैं फुट पैक्स को, फ्रंट फुट फुट पैक्स को और गियर लीवर को नीचे की तरफ। तो यहाँ पे अगर मैं इसको देखूँ ना तो ये कुछ इस टाइप से चलेंगे, ठीक है। अब इसका एक फंडा मैं समझा देता हूँ कि क्या है। पैर तो इंसान के आगे रखे जाएंगे, लेकिन कंपनी ने जो ट्यूनिंग करी है उसको यहाँ से दिखाओ। एक ये जो गियर शाफ्ट होती है ये इतनी बड़ी ऐड हो गई है इसके अंदर, आपकी जीटी interceptor में छोटी वाली होगी बट इसमें इतनी बड़ी ऐड हो गई है। लेकिन जो गियर का जो लीवर है एक्चुअल वाला वो वही है जहाँ पे कि ऑलरेडी होता था, जहाँ पे कि कंपनी ऑलरेडी दे दी थी। अब देखिए ये इंजन के ऊपर जो कोटिंग है ना, ये पहले भी मैट ब्लैक के अंदर आ गई है, बट इसके अंदर ये वाली जो कोटिंग है ना, ये ग्रेइश टाइप कुछ है, ये जैसे स्टोन फीलिंग है इसके अंदर, जैसे पत्थर को छू रहे हैं। और जब पत्थर को हम छूते हैं तो जो फीलिंग आती है ना, एक प्लेन चिकना बढ़िया सा ठोस सी चीज़, वो ऐसा लग रहा है। यहाँ पे आ गया कंट्रास्ट, क्योंकि एल्यूमिनियम का पार्ट इन्होंने यहाँ पे दे दिया। कुछ और भी चीज़ें जैसे कि ये इसका सिलेंडर जो हम देख रहे हैं इस वक्त, ये ऑलमोस्ट वैसे ही है, लेकिन यहाँ पे वही सैंडस्टोन वाली फीलिंग आ गई है, मतलब जो फील है वो आ गया है। ऊपर से इसको पाउडर कोट टाइप कर रखा है, लेकिन क्लास लग रही है यार चीज़। फिर ये सिल्वर कलर का आ गया, नीचे से ब्लैक है, तो कॉम्बिनेशन है। अब अगर आप इस वाले कलर को इस वाले कलर को देखें ना तो आपको पता चल जाएगा कि भैया ये ब्लैक नहीं है, ये ग्रेइश है। अच्छा लग रहा है बाइक के साथ में ये वाला कलर, क्योंकि ये ग्रेइश है। ब्लैक कर देते तो ये टोटल ब्लैक हो जाता है, जैसे हम लोग देखते हैं ब्लैक कलर और जैसे कि कस्ट-, कस्टमाइजेशन में यूज़ किया जाता है। फिर यहाँ पे ये इंजेक्टर्स, मतलब फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को छुपाने के लिए कोई प्लास्टिक का यूज़ नहीं किया गया, ये मेटल है, ऑल मेटल, मतलब स्टील है यार, ये स्टेनलेस स्टील को पॉलिश किया हुआ है, ये क्रोम, अ, वाला नहीं है, ये स्टेनलेस स्टील है जिसको पॉलिश करके लगा रखा है और कूल लग रहा है नो डाउट। यहाँ पे बेसिकली क्या है, यहाँ से जाएगी इसकी एयर, तो जब एयर जाती है तो एयर फिल्टर हमें कहाँ मिलेगा, वो मिलेगा इधर। तो यहाँ से एयर इनटेक होगी और एयर यहाँ से चली जाएगी। ऑलमोस्ट जो इसके जो सिद्धांत है ना वो सेम ही है, लेकिन बाइक को बनाने का तरीका चेंज कर दिया गया है। चलो थोड़ी सी नीचे की तरफ देखते हैं। तो बैंड पाइप पहले क्या होता था, इस वाले एंगल से ना बाहर की तरफ आते थे, बट इस अब चेंज करके बैंड पाइप इस वाले एंगल से अंदर की तरफ आ गए हैं। फिर ये आ गया यहाँ पे एग्जॉस्ट, और एग्जॉस्ट का जो लुक है, अभी साउंड वाउंड सब कुछ सुनाने वाला हूँ मैं, लेकिन जो <laughs> एग्जॉस्ट का जो लुक है ना गाइस, ये इस बारी बहुत ही डिसेंट दिया है, बहुत ही कूल सा दिया है, काम सा दिया है, कुछ बहुत ज़्यादा चंकी सीन नहीं है इसके अंदर। लेकिन जो royal enfield lovers है ना, उनको ये क्रोम की जो चीज़ें हैं ना, ये बहुत पसंद आती हैं। मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं कि मेरी बाइक के अंदर क्रोम का कंट्रास्ट हो हर एक जगह।
यहाँ पे तो एक पूरा पूरा क्रोम है। फिर यहाँ पे आ जाता है ये साड़ी गार्ड, थोड़ा पास करके दिखा दो इसको। साड़ी गार्ड इस टाइप का है, कुछ बढ़िया सी फिनिश सी लग रही है और ये हटवाना मत क्योंकि इसकी वजह से और ज़्यादा लुक इनहेंस हो रहा है। फिर ये आ जाती है जी सस्पेंशन। अब ये जो सस्पेंशन है यहाँ से देखने से विदाउट टेक्निकल नॉलेज तो वैसी ही लग रही है जैसे कि हम लोग यूज़ करते हैं जीटी और interceptor में, बट इसका डिज़ाइन चेंज है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वैसे ही है, थोड़ा सॉफ्ट या फिर स्टिफ हो सकता है। नीचे से अगर देखें तो यहाँ पे हल्की सी एडजस्टमेंट है इसके अंदर और वैसे ही है स्प्रिंग लोडेड, लेकिन ये गैस चार्ज वगैरह नहीं है, ये ऑयल चार्ज है, तो ऑयल है इसके अंदर, कुछ इस तरीके से ये सस्पेंशन काम करेगी। फिर यहाँ पे ये वाला जो डिज़ाइन है ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं मीटियोर के अंदर, अच्छा लगता है। यहाँ पे ये आ गई आपकी पकड़ने के लिए ग्रैब रेल या फिर हुक वगैरह या फिर इसको ग्रिप बोल सकते हैं, ये बहुत बढ़िया सी चीज़ है इसमें, ठीक है। अभी इसी तरफ को ही कवर करते हैं। फिर एक और मेरे को जो बढ़िया सा एक पार्ट लगाना वो है इसका ये रेयर सीट। अब ये जो रेयर सीट है ये देखिए बहुत ही पतली सी बनाई है, ये ज़्यादातर तो शो के लिए है, इसके ऊपर बंदा बैठेगा तो बहुत ज़्यादा मज़ा तो नहीं आएगा, लेकिन शो है इसके अंदर, ये चीज़ काफ़ी क्लास लग रही है। फिर यहाँ से इतना बड़ा फेंडर आ जाता है जो कि मतलब ऑलमोस्ट हम देख चुके हैं मीटियोर के अंदर। ये चीज़, ये लुक पीछे से फाइन लगता है। टेल लाइट अगर मैं दिखाऊं और इंडिकेटर्स अगर दिखाएं तो, तो ये देखिए टेल लाइट एलईडी है, टर्न इंडिकेटर्स जो है हेलोजन है, और यहाँ पे भी ये जो लाइट है ये भी एलईडी ही है। अब जी यहाँ वाला जो हिस्सा है ना इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। देखो अंधेरा है, हमें लाइट जलानी पड़ रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर देख रहे हैं तो डिस्क है, काफ़ी बड़ी ह्यूज डिस्क है इसके अंदर। स्विंग आर्म ऑलमोस्ट वैसा ही है, एक छोटी सी प्लेट है जो कि ऐड कर रखी है, कैमरा नहीं दिखा पाएगा उसको। सस्पेंशन अगर देख पा रहे हैं तो ये वैसी गैस चार्ज वाली सस्पेंशन तो है ही नहीं, ऑयल चार्ज सस्पेंशन है। लूज होती है, रिलैक्स राइडिंग देगी आपको, नो डोंट वरी इस चीज़ के लिए। पीछे भी बेबरी का ही सेटअप है। और अगर पिछला वाला हम अगर ये देख लेना एलॉय व्हील, तो एलॉय व्हील कुछ वैसा ही है जैसे फ्रंट था, बट एलॉय व्हील का साइज जो है ना वो छोटा है। सी एट के इसके अंदर टायर है, और अगर टायर का साइज बताऊं तो वन फिफ्टी एट्टी बी सिक्सटीन, तो बी सीरीज के टायर है इसमें, 16 इंच का रेयर टायर है इसके अंदर यार, सही सा तो है। अच्छा एक और चीज़, ये जो फुट पैक्स है, ये फुट पैक्स पूरे रबराइज्ड कर दिए हैं। देखिए पीछे से भी रबराइज्ड है, आगे से भी रबराइज्ड है। अच्छा लग रहा है फुट पैक कि इसके अंदर ग्रिप ज़्यादा मिलेगी। फिर ये वाला जो डिज़ाइन है यहाँ पे लिखा हुआ है super meteor 650, थोड़ा सा डल लग रहा है, लेकिन अगर इसको थोड़ा सा क्रिस्प और बड़ा कर दिया जाता, थोड़ा कंट्रास्ट इसमें क्रिएट कर दिया जाता तो अच्छा लगता, क्योंकि सिल्वर है, सिल्वर यहाँ भी आ सकता था या फिर ऑरेंज भी आ सकता था, ठीक है।
यहाँ से देखिए, ये है आपका जो एक्सीलेटर वाली पुली होती है और इंजेक्टर्स, मतलब जो फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है उसको यहाँ पे कवर कर दिया है इस स्टेनलेस स्टील के पार्ट से, जो कि मेरे को तो बहुत ही ब्यूटीफुल लगा ये चीज़, ये जो इन्होंने कवर कर दी है। ऐसे एलिमेंट मोटरसाइकिल्स के अंदर काफ़ी अच्छे लगते हैं, काफ़ी कूल लगते हैं। इंजन सेम वहाँ पे जैसा था वैसा ही है। यहाँ पे सैंडस्टोन फीलिंग है, sand stone feeling, sand stone feeling है इसके अंदर, correct me if I am wrong. तो ये जो फीलिंग है ये अच्छी है। यहाँ पे royal enfield का पूरा पूरा एक लोगो है। अब ये जो लोगो है ना, इंजन में ये लोगो फिक्स्ड है, मतलब ये इंजन का ही पार्ट है, केसिंग का ही पार्ट है ये वाला लोगो। पेंट करके ना पूरा इसको घिस दिया गया आगे से। तो अब आप चाह के भी royal enfield का लोगो चेंज नहीं कर सकते, जो कि बहुत सारे लोग करते थे। वो क्या करते थे कि ये वाले लोगो की जगह कोई और लोगो वो लगा लेते थे और अपना काम चलाते थे, बट अब आप नहीं कर सकते। फिर जी यहाँ पे आ जाती है ब्रेक, और जो ब्रेक है उसकी भी जो पोजीशन है वो बहुत आगे कर दी है। यहाँ पे देखें तो इसका पंप ब्रेक का यहाँ पे है और ऑयल इस तरफ ही दे दिया, आगे के आगे दे दिया, जबकि बैंड पाइप यहाँ है और जो ऑयल की जो ये है, है रिजर्वायर ये बीच में लगा रखी है, तो हीट का कोई ज़्यादा फर्क पड़, पड़ेगा नहीं इसमें। जो लोग ऐसा सोचेंगे कि हीट लगेगी पिघल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर मैं इसमें एक बार आपको पैर रख के दिखाऊं तो कुछ इस टाइप से ये पैर रखा जाएगा आगे। इन्हीं सब चीज़ों के बाद सबसे मेन चीज़ आती है जिसके ऊपर आपको बैठ के चलना है, तो ये है इसकी सीट। और जिस सीट की जो हाइट है यहाँ से वो ऑलमोस्ट तीन इंच की है। उसके बाद ये जो कुशन इसके ऊपर डाला हुआ है ना, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, हा, मतलब हार्ड भी नहीं है, ये मिड रेंज का इसमें कुशन है। क्योंकि मीटियोर के अंदर ये देखा गया था क्योंकि बहुत ज़्यादा सीट सॉफ्ट थी तो बहुत सारे लोगों की ना बम के अंदर <laughs> दर्द हो जाता था, बट इसमें ना ज़्यादा सॉफ्ट है ना ज़्यादा हार्ड है, मीडियम लेवल का ये जो कुशन यूज़ किया हुआ है ना ये है। अच्छा चलो चलो सारी चीज़ें छोड़ देते हैं। अब मेन चीज़ आती है वो ये है, वो है इसका टैंक। अभी टैंक दिखा दो साइड से। पहली बात तो ये जो लोगो बनाया गया है इसने मेरा दिल छू लिया है। ये लोगो बड़ी बड़ी मोटरसाइकिल्स, बाहर की मोटरसाइकिल्स के अंदर यूज़ किया जाता था कुछ इस टाइप का लोगो। तो अब जब लोग खुद वो लोगोस खरीद के अपनी बाइक में लगा रहे थे royal enfield का देख के, जिसके अंदर विंग का डिज़ाइन मिल जाए बेसिकली ऐसा वाला, अब royal enfield ने सोचा चलो छोड़ो मैं आपको super meteor दे दी हूँ, <laughs> मैं ये वाला लोगो इसके अंदर लगा लूँगी। तो ये क्लास लग रहा है यार। अगर देखा जाए, इसको फील किया जाए तो बीच में गोल्डन कलर का एक एलिमेंट है लोगो में। बीच में देखो royal enfield लिखा है, फिर नीचे गोल्डन कलर का एलिमेंट है, और ये जो गोल्डन कलर का एलिमेंट है ना ये एडिशनली चिपकाया हुआ है, बट ये कहीं जाएगा नहीं। दूसरी चीज़, ये वाला जो पोर्शन देख रहे हो ये सारा मेटल है, तो ज़िंदगी भर चलने वाली चीज़ है ये। अगर आपकी बाइक में लग जाती है तो ज़िंदगी भर चलेगी।
फिर नीचे ये, क्योंकि ये डुअल टोन बाइक है हमारे पास, तो इसके अंदर एक जो इसका बेस कलर है वो है ब्लैक। तो ये वाला इसका जो ब्लैक कलर है ये है पियानो ब्लैक, बिल्कुल डीप ब्लैक है ये वाला पेंट। थोड़ा सा इसके ऊपर अगर बढ़ता हूँ ना तो यहाँ पे आ जाती है पिन टाइपिंग, जो कि ये पिन टाइपिंग है स्टिकर वाली, क्योंकि यहाँ पे पता चल रहा है, लेकिन ये स्टिकर एक बार चिपक जाता है तो हटता नहीं है। फिर ये आ जाता है इतना चौड़ा, इतना बल्कि बड़ा, ये एक फ्यूल टैंक है, 15 लीटर ऑफ फ्यूल इसके अंदर आ जाता है। तो यार ये जो फ्यूल टैंक के ऊपर का जो पेंट का एरिया है, इतना जो पोर्शन दिख रहा है, ये लग रहा है क्लास। और जो थोड़ा पास से दिखाओ अगर कैमरा क्लियर कर सके तो, इस पेंट में ना क्रिस्टल मिलेंगे आपको, छोटे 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 क्रिस्टल्स हैं। तो वैसे कैमरा पकड़ नहीं पाएगा, देखो पेंट इतना साफ है कि अब मेरा फिंगरप्रिंट भी इसके ऊपर स्मजी, क्योंकि हैंड्स हो रहे हैं अभी, तो इस वजह से यहाँ पे ये वाला जो आपको दिख रहा है इफेक्ट वो हो रहा है। इसी एंगल से दिखाओ ऊपर की तरफ, ये है इसका फ्यूल लिड। ये फ्यूल लिड अब कंपनी ने मतलब भाई ये चार चांद लगा दिए हैं फ्यूल लिड में। ये देखो फ्यूल लिड को खोलने का तरीका और फ्यूल लिड की जो क्वालिटी है वो, ये फ्यूल लिड ऐसे करके आप इसकी जो की होल है उसको ओपन कर सकते हैं। अब चलो एक बार फ्यूल लिड खोल के देखते हैं कि फ्यूल लिड कैसे खुलता है। यस, यही चीज़ तो मैं चाहता था, मैं यही चीज़ चाहता था कि ये फ्यूल लिड को हाथ में नहीं पकड़ना पड़े। अब यार जो interceptor या जीटी वाले लोग हैं ना, वो जब पेट्रोल डलवाते हैं तो वो खोलते हैं अपना फ्यूल कैप, उसको हाथ में लेके खड़ा होना पड़ता है जब तक बंदा फ्यूल डाल रहा है। ये चीज़ तो होनी चाहिए थी उनके अंदर भी, बट अब इसके अंदर आ गई है तो इसकी बात कर लेते हैं। वैसे एक बात बताऊं, ये पोर्शन लग भी सकता है आपकी जो अभी एग्जिस्टिंग जो 650 जो मोटरसाइकिल्स है ना उसके अंदर लग सकता है। तो ये वाला जो पोर्शन है ये बढ़िया लग रहा है, यहाँ से फ्यूल जाएगा और नीचे अगर देखोगे तो बिल्कुल लेटेस्ट टाइप का, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का ये जो इसका माउथ है इनटेक, ये चीज़ इसके अंदर दे दी है। चलो इसको क्लोज कर लेते हैं और इसको क्लोज, अच्छा हाँ क्वालिटी देखना, क्वालिटी मैंने को ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। एक बारी के अंदर ये ओपन हो गया ऐसे, ठीक है। अब मैं अगर इसको क्लोज कर रहा हूँ, मैं इसको सिर्फ प्रेस कर रहा हूँ और प्रेस, यस, कट का साउंड और ये क्लोज। इसमें ये जो लिड है ये ये इसको कर दिया बंद। अब क्या है कि बारिश वारिश भी होगी तो पानी इजीली नहीं जाएगा, और वैसे भी चला भी जाएगा तो अंदर से इसके अंदर सील्स लगी होती है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अब जी चलो इसी एंगल से देखते हैं। ये जो हैंडल है राइजर के साथ में है, राइजर मैंने आपको दिखा दिए, जो हैंडल है ना काफ़ी ह्यूज है, काफ़ी बड़ा है और कूल लग रहा है, नो डाउट यार अच्छा लग रहा है। यहाँ पे मिरर्स वगैरह और ये जो सेटअप है ना, ये सारी चीज़ें देखने में अच्छी लग रही हैं, बाइक अच्छी लग रही है। देखिए अब मैं इसका ना इग्निशन दिखाना चाहता हूँ आपको कि इग्निशन सीक्वेंस क्या है, लेकिन एक चीज़ पे गौर करिएगा कि royal enfield ने इस बार ये कैप्स भी लगा के दिए हैं, जबकि ये लगानी नहीं चाहिए, ये रबड़ की कैप्स हैं, वैसे लोग हटा देंगे इसको, ये यहाँ पे लगी हुई थी, तो ऐसे करके हो सकता है कि ट्रक में आई हो ना बाइक तो उस वजह से लगी हुई हो, तो ये हटाओगे तो आपको यहाँ पे शोवा की सस्पेंशन दिखेगी गाइस, ये है शोवा की सस्पेंशन। और अगर हम इस वाली टी को देख लेते हैं तो इस बारी जो टी है वो भी बहुत चौड़ी सी दे दी है भाई 650 सीसी की मोटरसाइकिल के अंदर, क्योंकि इनको अब एक ग्लोबल और एक प्रीमियम वर्जन बनाना था इस मोटरसाइकिल का, तो इसको ना चौड़ा कर दिया हर, हर एक जगह से। चलो अब इसका इग्निशन देख लेते हैं कि इग्निशन कैसा है। तो अगर मैं थोड़ी सी पास आके दिखाओ, मैं अगर की जब ऑन करूँगा तो ये यहाँ पे इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आ गया, बिल्कुल क्लियर ग्लास है इसमें। यहाँ पे एक डिस्प्ले आ गया, इससे ऑलमोस्ट लोग फैमिलियर होंगे, ये देखा गया है मीटियोर वगैरह में, और भी अब जो royal enfield है इसी तरीके के ही कंसोल्स पे काम कर रही है। यहाँ पे आ गया आपका जो नेविगेशन होता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर, वो ये मतलब नेविगेशन मीटर भी आपको उसी के अंदर इस मिल रहा है। अब तो फिर टेंशन क्या है, घूमने जाओ, इसके ऐप होती है एक, ऐप से कनेक्ट करो या आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन देगा, तो turn by turn navigation system इसको बोलते हैं, वैसे तो ये लगा सकते हैं हम। तो गाइस अब ना इसका सुनने वाले हैं हम साउंड। तो साउंड सुनने के लिए बहुत पेशेंस रखना, क्योंकि मैं अलग-अलग तरीके से साउंड सुनाऊंगा। अब इसका साउंड डिफरेंट नहीं होने वाला फ्रॉम इंजन, क्योंकि इंजन इसका सेम है, ट्यूनिंग का फर्क होगा। ट्यूनिंग को इन्होंने थोड़ा सा ऐसे कर रखा है आराम से। और वैसे भी एक बात बताऊँ, बाइक का जो वेट है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो अगर मैं इसको यहाँ पे बैठता हूँ, देखिए मैं ये बैठा बाइक पे, और अगर मैं स्टैंड से इसको उतारूँ तो बाइक कुछ ऐसी सी लगेगी बैठ के। और वेट जो है ये 245 ऐसा करके वेट है इसका, 240-45 किलो। हैवी तो हो गई है बाइक, लेकिन बैठने का जो रुतबा जो मुझे मिल रहा है इस बाइक पे, वो फील वाली बात आ रही है इसके अंदर। ये जो फील है ना इसकी बैठने की, और एक जो रुतबा सा क्रिएट हो रहा है कि आप किसी बड़ी और चौड़ी बाइक पे बैठे हो। जो लोग बॉडी बिल्डर हैं, जिनके आर्म्स हैं, चेस्ट है, बैक है, वो इस बाइक को अगर लेते हैं तो वो शहंशाह की तरह ही बैठेंगे इस पर, शहंशाह की तरह ही वो चलेंगे। ये शहंशाह वाली बाइक है जो साढ़े चार लाख रुपए के आसपास मिल जाएगी। दूसरी चीज़ कि ये इंजन का स्टार्टअप तो वैसे ही था, जो साउंड एक्चुअल जो क्रिएट करेंगे वो है इसकी ये वाली एग्जॉस्ट, और ये भी कोल्ड स्टार्ट हुई है बाइक। अगर इसके टर्न इंडिकेटर्स भी ऑन कर दिए जाएं तो कुछ ऐसा सा फील आने वाला है। ये जो साउंड आप सुन रहे हो ये ड्राइवर पोजीशन पे साउंड है इसका, और अगर थोड़ा सा दूर जाके भी दिखाया जाए तो एग्जॉस्ट का जो नोट है उसमें एक लीनियरनेस है। मैं थ्रॉटल लेता हूं हल्का सा पहले, देखो अब मैं बताता हूँ आपको साउंड नोट के बारे में कुछ जो मुझे फील हुआ है। जो इसके अंदर बेस है ना उसकी थोड़ी सी कमी है, लेकिन इसके अंदर ना एक गरज है। वो कैसी है, गुर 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 गुर। मैं बैठा हूं तो मुझे लग रहा है वाइब्रेशन नहीं है, गरज टाइप है इसके अंदर। जो उसके ऊपर जो बैठेगा उसको जो फील हो रहा है यहाँ से, वो ऐसा है कि भैया अगर मैं ये बाइक लेता हूँ, क्योंकि आजकल पुलिस वालों का भी बहुत लोचा हो गया भाई, अगर आप लोग पुलिस वाले हो तो सॉरी सॉरी क्यों, थैंक यू, आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हो साउंड के ऊपर। तो भाई पुलिस वालों से भी बचने के लिए और लीगल रहने के लिए ये जो एग्जॉस्ट सिस्टम है इनको चेंज ही मत कराओ। ये एग्जॉस्ट सिस्टम बहुत बढ़िया किस्म की एग्जॉस्ट सिस्टम है, और ये जो है ना एग्जॉस्ट का जो नोट है, जो साउंड है एग्जॉस्ट में, वो ऐसा है कि शौक भी पूरा कर देगा, किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं आने वाली। तो गाइस अब ना यहाँ पे एक सवाल आता है कि यार ये जो super meteor है ये कंपनी ने क्यों बनाई? तो मेरे को ऐसा लगता है जिन लोगों को पावर चाहिए थी और उनको मीटियोर से प्यार था, क्योंकि मीटियोर बहुत कंफर्टेबल मोटरसाइकिल है, उनके लिए इस बाइक को लेके आए हैं। मीटियोर की बॉडी में ही थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन करके और interceptor का इंजन ही मीटियोर की बॉडी के अंदर मिला दिया और एक प्रोडक्ट बना दिया, ऊपर से इसका टैंक वैंक बना दिया। एक्सेसरीज वगैरह भी इसके अंदर बहुत सारी आने वाली है, जो सैडल बैग्स वगैरह है वो आ जाएगा, यहाँ पे, अ, पीछे बैकरेस्ट आ जाएगा, हैंडल के माउंट वगैरह बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आने वाली है। तो आप बताओ कमेंट्स में कि ये पूरा डिटेल वॉक अराउंड वीडियो कैसा लगा आपको, और दूसरी चीज़ ये कि क्या इस बाइक की वैल्यू साढ़े चार लाख रुपए होनी चाहिए या फिर कंपनी को कुछ और भी तो सोचना चाहिए। जो उनकी प्रोडक्शन मॉडल है कंपनी उन्हीं पे ही काम करे जा रही है। मीटियोर और interceptor को मर्ज करके एक न्यू प्रोडक्ट लाना समझदारी है या फिर नहीं, या फिर स्क्रैच से न्यू प्रोडक्ट बनानी समझदारी है। वैसे उसमें बहुत मुश्किल लगती है, लेकिन आप लोगों की राय भी बहुत ज़रूरी है। तो गाइज ये था एक वीडियो इस meteor सुपर 650 का। कहाँ से लेनी है, कैसे लेनी है, डिलीवरी बहुत अच्छे से मिल जाती है, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा। तो डिस्क्रिप्शन में इन लोगों का एड्रेस है और नंबर भी है, आप लोग इनसे कॉल कर सकते हो और कॉल करके पूछो कि कितनी डाउन पेमेंट है और कितनी ईएमआई बनेगी और डिलीवरी कब मिलेगी। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलने वाले हैं, तब तक के लिए keep watching, keep rocking, subscribe, like, share कर दो यार। बाय बाय, नमस्कार।